कोरोना वाइरस संक्रमित चल रहे बलिया के मुख्चिकिस्ता अधिकारी सीमोच जितेन पाल ने सोमवार को लखनवु में संजय गांधी पीजी आई में दम तोड़ दिया उनकी रिपोर्ट 28 दिसंबर को पोजिटिव आई थी कोरोना वाइरस संक्रमित मुख्चिकिस्ता अधिकारी डॉक्टर जितेन पाल का सोमवार को संजय गांधी पीजी आई लखनवु में इलाज के दोरान निधन हो गया डॉक्टर जितेन पाल की 28 दिसंबर को रिपोर्ट कुरोना वाइरस संक्रम अड़की रिपोर्ट पोजिटिव आई थी बल्या में इलाज के दोरान अचानक ऑक्सिजन लिवल गिरने के कारण दॉक्टरों के टीम में उन्हें पीजियाई रिफर कर दिया था प्रभारी CMO डॉक्टर हरी नंदन प्रसाद ने बताया कि बल्या में मुक्चि कित्सा अधिकारी डॉक्टर जितेन पाल की कुरोना रिपोर्ट पोजिटिव आने के बाद उन्हें सांस लिने में दिक्कत आ रही थी अचानक ऑक्सीजन लेवल गिरने लगा था उन्हें बैतर इलाज के लिए संजे गांधी पीजी आई रिफर किया गया था जहां पर इलाज के दोरान उनके स्वास्त में कुछ सुधार हुआ था किंतु सोंबार की सुबा वहां पर उनका निधन हो गया दिवंगत CMO डॉक्टर जितेंपा संतकबीर नगर के निवासी थे वर्तमान में मैत्रिपुरम बिछिया जिला गोरक पूर आकर बस गए थे बलिया में जुलाई 2020 में इनकी तैनाती CMO के पत पर हुई थी इंडियन प्राइम निउस से ब्यूरो रिपोर्ट